Of course, with the help of this center, हम हर प्रकार के चैलेंज को, चाहे वो जमीनी हो या आसमानी हो, belongs to the earth, are the heavens. हमारी वो ताकत है कि हम उसको फेस करते हैं. इतने बड़े एक्सिडेंट के बाद भी, देश के रेलवे मनिस्टर प्रधान मंत्री जी, पूरा मीटिंग को रेव्यू करने के प्रशाथ, आदर निये मुख्यमंत्री जी, सभी लोग और सभी डॉक्टर्स, सभी पैरा मिलिटरी जितने भी वुर्सीज हैं, जितने भी फार्मेसिस्ट हैं, जितनी मैडिसंज हैं, यानि एक सेकेंड के अंदर आप देखिए, 900 लोगों का लाइन लग गया है बलड देने के लिए, इसलिए किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, और जिदर से लोग आए हुए हैं, जिनका रेजिस्ट्रेशन था, उनको डिपोर्ट किया जा रहा है, वो अपने माता पिदा को जाकर मिल सकते हैं, लेकिन जो नहीं रहे हमारे बीच में, दुर्भाग्य से, उनके घरों की भी चिंता, देश के माननी प्रधान मंत्री जी, और उतकल प्रदेश के मुख्य मंत्री जी, वो सब उनकी चिंता पूरे कर रहे हैं, आप सब ने भी महसूस किया होगा, कि कितने लोग किस प्रकार से सेवा करने के लिए तत्पर हैं, मुझे लगता कल शाम के साथ बज़े से लेकर, अभी तक और कल का साथ भी बच जाएगा, ऐसे कब लिक 48 घंटे तक लगाता, लोग डॉक्टर्ज हैं, नर्सीज हैं, आप सब लोग हैं, एक पैर पर खड़े हैं, तो इस प्रकार की सेवा की भावना, हम सब समझते हैं कि अपना प्रदेश उड़ी सा प्रदेश, हम फनी का मुकाबला करते हैं, तितली का करते हैं, हम तो हुड़बुड़ सब का मुकाबला करते हैं और विश्व में हमने नाम भी कमाया है इसलिए इस चैलेंज को भी हमने एकसेप्ट किया है और भारत के माननिय प्रधान मंत्री जी और अपने उतकल परदेश के मुख्य मंत्री जी और उनकी पूरी टीम इस सब मिलकर इसका मुकाबला करकर हम इसमें काम्याब होंगे जो लोग चले गए हैं उनके परिवारों की भी चिंता करने का भर्ण पोशन करने का उनका केर एंड शेर करने का भी जिम्मेवारी देश के परदान मंत्री जी ने रेल्वे मनिस्टर ने और मुख्य मंत्री ने लीए